गुड मॉर्निंग गाइस, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं 29 अगस्त के Current Affairs. शुरू करने से पहले मैं चाहूँगी कि कल की जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनको आप यहाँ पे रिवाइज कर लें। तो आइए शुरू करते हैं। कल का पहला क्वेश्चन था हमारा आफ्सपा कानून को लेकर के, ठीक है। कौन सा कानून है? आफ्सपा कानून, जो कि आपको पता है कि जहाँ पे बहुत ज़्यादा वायलेंस रहता है उन क्षेत्रों को नियंत्रित करने के लिए इस कानून को लगाया जाता है। तो ये अभी असम में छः महीने के लिए इसको बढ़ा दिया गया है। कितने महीने के लिए? छः महीने के लिए। फिर हमारा सामाजिक न्याय मंत्रालय की नई मानसिक स्वास्थ्य पुनर्वास हेल्पलाइन हेल्पलाइन का नाम क्या है? तो इसका नाम है किरण। याद रखिएगा क्या नाम है? किरण, ठीक है। फिर हमारा राष्ट्रीय शिक्षा नीति को लागू करने वाला पहला देश कौन सा होगा? तो याद रखिएगा 1986 के बाद ये शिक्षा नीति आई है और इसको लागू करने वाला पहला देश कौन, सॉरी पहला राज्य कौन सा होगा? कर्नाटक होगा पहला राज्य। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कर्नाटक पहला राज्य, क्योंकि जैसे मान लीजिए बायोफ्यूल नीति आई या फिर जीएसटी आया, तो इस तरह के जो भी मेजर चेंजेस होते हैं अगर वो होते हैं तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि इसको सबसे पहले किस राज्य में लागू किया जाएगा, ठीक है। फिर हमारा शिक्षा मंत्रालय ने शिक्षा के क्षेत्र में सुधार करने के प्रयासों को लेकर के कितने शिक्षकों को राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार के लिए नामित किया है? तो यहाँ पे कुल सैतालीस शिक्षकों को नामित किया गया है। फिर हमारा जम्मू कश्मीर ने किस संगठन के साथ कश्मीर केसर के व्यापार को बढ़ावा देने के लिए ई नीलामी पोर्टल शुरू किया है? तो N S E I T limited का नाम का एक ई पोर्टल शुरू किया गया है, ठीक। जम्मू कश्मीर की बात आई और केसर की बात आई तो याद रखिएगा केसर को जीआई टैग भी दिया गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात कर लेते हैं नीति आयोग द्वारा जारी एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स 2020 में किस भारतीय राज्य ने टॉप किया है? तो गुजरात ने इसमें टॉप किया है। नेक्स्ट है हमारा डब्ल्यू एच ओ ने 25 अगस्त 2020 को किस महाद्वीप को पोलियो मुक्त घोषित किया है? तो अफ्रीकी महाद्वीप को पोलियो मुक्त घोषित किया है। फिर है हमारा ह्यूमन कंप्यूटर, ह्यूमन कंप्यूटर नहीं यहाँ पे होगा, यहाँ पे होगा ह्यूमन कैलकुलेटर के नाम से किसे जाना जाता है? भानु प्रकाश को। नेक्स्ट है हमारा थुम्बी महोत्सव 2020 किस राज्य में मनाया गया? तो ये केरल में मनाया गया। अगला हमारा कि नासा ने 2 नवंबर 2020 को किस क्षुद्रग्रह के पृथ्वी के पास से गुजरने की पुष्टि किया है? तो यहाँ पे क्षुद्र ग्रह 2018 VP1 है, ठीक है, याद रखिएगा। अब हम लोग बात करेंगे आज के पहले क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन हमारा, प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो जब भी अगर असत्य की बात आ जाए तो सबसे पहले उसका गोला बना लिया करिए आप लोग। रीजन ये है कि सत्य कथन तो सबके माइंड में रहता है कि कौन सा सत्य है, ये ज्यादातर पूछा, असत्य कभी रेयर ही पूछा जाता है, ठीक। तो यहाँ पे देखते हैं पहला कथन क्या है।
प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार की स्थापना देश के मेधावी बच्चों, व्यक्तियों और संस्थाओं को सम्मानित करने के लिए की गई थी। तो बिल्कुल सही बात है, इसका उद्देश्य तो यही है। तो क्या ये हमारा सही उत्तर है? नहीं, यही नहीं होगा, ठीक, क्योंकि असत्य पूछा है। दूसरा हमारा, ये पुरस्कार दो श्रेणियों के अंतर्गत प्रदान किए जाते हैं, एक तो बाल शक्ति पुरस्कार, दूसरा है बाल कल्याण पुरस्कार। ये भी सही है। अब अगर दो सही हो गए तो ऑब्वियस सी बात है तीसरा तो गलत ही होगा। तो क्या हो जाएगा, केवल सी असत्य है। तो राइट आंसर इस समय हमारा क्या होगा, ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा राइट आंसर। ठीक, सही क्या होगा, सही ये होगा कि जो इसके विजेता होते हैं वो नई दिल्ली में राजपथ पर 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस परेड में हिस्सा लेते हैं। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है इसका, ठीक है, याद रखिएगा। तो बाल शक्ति पुरस्कार का उद्देश्य क्या है, नवाचार, शैक्षणिक, खेल, कला एवं संस्कृति, समाज सेवा और बहादुरी सहित जो अलग-अलग क्षेत्र है उसमें असाधारण कार्य करने वाले बच्चों को मान्यता प्रदान करना। ठीक, चलिए अगला हमारा रागोत्सव द्वितीय से संबंधित निम्न कथनों की पुष्टि कीजिए। अच्छा, ये इमेज देख के याद आई किसी की? ये पंडित जसराज हैं, ठीक है। आपको पता अभी हाल ही में इनका निधन हुआ है और इनके साथ इनको और इनके साथ अन्य जो भी संगीतज्ञ हैं उनको श्रद्धांजलि देने के लिए भारत सरकार के सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के फिल्म प्रभाग द्वारा हिंदुस्तानी संगीत के प्रणेता हैं पंडित जसराज और अन्य जो संगीत संगीतज्ञ हैं उनको श्रद्धांजलि देने के लिए एक ऑनलाइन उत्सव शुरू किया गया है जिसका नाम क्या है, रागोत्सव द्वितीय। ठीक, और ये कब से कब तक चला है, ये 26 से लेकर के 28 अगस्त के मध्य चला है। ठीक, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा राइट आंसर, ए और बी दोनों सही है। 26 अगस्त 2020 को भारत सरकार के सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के फिल्म प्रभाग द्वारा इसको शुरू किया गया है, या ऑनलाइन है और 28 अगस्त तक चला है। पंडित जसराज की बात करें, क्योंकि इनको स्पेसिफाई किया गया है तो इनके बारे में जानना भी जरूरी है। पंडित जसराज जो है इनका जन्म हुआ था 28 जनवरी 1930 को, ठीक है, कब हुआ था, 28 जनवरी 1930 को, और इनकी मृत्यु कब हुई है, 17 अगस्त 2020 को, ठीक है। अच्छा, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि अगस्त में एक बहुत ही महत्वपूर्ण नेता और पर्सनली भी बहुत ही अच्छे व्यक्ति का निधन हुआ है। आपको बताना है कि वो कौन है और उनसे रिलेटेड जो भी फैक्ट है वो बताइए, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो यहाँ पे पंडित जसराज की बात हुई है तो ये मेवाती घराने से हैं, क्वेश्चन पूछ सकता है। अब जैसे यही ना मैं बार बार आपको समझाती हूँ कि आजकल जो हिस्ट्री हो गया, ज्योग्राफी, इसमें भी जो क्वेश्चन बनते हैं ना वो करंट से रिलेटेड बनते हैं। तो करंट अफेयर तो पढ़ना कंपलसरी है। जो सोच रहा है एक लाइन करंट अफेयर पढ़ के चले जाएंगे और दो ही चार क्वेश्चन तो करंट से आता है, तो ऐसा कुछ नहीं है। अब अगर मान लीजिए आर्ट एंड कल्चर से क्वेश्चन पूछना होगा तो आपसे यही ना पंडित जसराज के बारे में ही पूछेंगे, क्योंकि ये चर्चा में इनकी मृत्यु हुई है। ये किस घराने से है? ये मेवाती घराने से है, ठीक है। और अभी ये तो मेवाती घराने से, इसके अलावा इनके सम्मान में अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ ने 11 नवंबर 2006 को खोजे गए हीन ग्रह वीपी थर्टी टू को इनके नाम पे पंडित जसराज नाम दिया है, ठीक है। समझ रहे हैं अपने आप में कितनी बड़ी सम्मान की बात है। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें अन्य कलाकारों की, तो फिल्म आमिर खान इंदौर घराने के संस्थापक उस्ताद आमिर खान के जीवन और कार्यों को चित्रित करती है। इसके अलावा सुब्बू लक्ष्मी के बारे में तो कौन नहीं जानता, भारत रत्न प्राप्त करता है और कर्नाटक संगीत की प्राचीन एवं गौरवशाली परंपरा में इनका बहुत ही बड़ा योगदान है। फिर है भीमसेन जोशी, किराना घराने के हैं, ये भी भारत रत्न प्राप्त करता है और ये हिंदुस्तानी संगीत के प्रतिपादक हैं और ख्याल गायकी के विशेषज्ञ थे, ठीक। फिर है शेम्मागुड़ी श्रीनिवास अय्यर, इनको आधुनिक कर्नाटक संगीत के पितामह के रूप में जाना जाता है, ठीक है। चलिए अगला हमारा आरसीएस उड़ान। अब उड़ान तो सबको पता है कि उड़े देश का आम नागरिक ही क्या है, उड़ान। आरसीएस क्या है? तो ये है रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम, ठीक है। आरसीएल आरसीएस उड़ान योजना के तहत कितने नए मार्गों को मंजूरी मिली है? तो सेवेंटी फोर, चौहत्तर नए मार्गों को मंजूर, सॉरी सेवेंटी एट है, ठीक है, सेवेंटी एट, सात आठ याद कर लीजिए, सात आठ उड़ानों यहाँ पे नए मार्गों को मंजूरी होता है ना, एक दो तीन चार ऐसे होता है, तो सात आठ नए मार्गों को मंजूरी मिला है। और इस योजना के तहत अब तक टोटल सात सौ छाछठ मार्गों को मंजूरी दिया गया है, जिसमें से दो सौ चौहत्तर उड़ान मार्गों को चालू कर दिया गया है, जिसमें पैंतालीस हवाई अड्डे हैं और तीन हेलीपोर्ट जुड़े हुए हैं। क्षेत्रीय संयोजकता उड़ान 15 जून 2016 को नागर विमानन मंत्रालय द्वारा जारी राष्ट्रीय नागर विमानन नीति का एक महत्वपूर्ण घटक है, ठीक, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा जीएसटी से, तो यहाँ पे देखते हैं कि क्या है क्वेश्चन, ठीक। सबसे पहले तो आप लोग मुझे बता दीजिए कि जीएसटी कब लागू हुई थी, कब हुई थी? 1 जुलाई 2017 को जीएसटी को पूरे भारत में लागू कर दिया गया। हिंदी में क्या कहते हैं? वस्तु एवं सेवा कर कहते हैं, ठीक। अच्छा, पूरे विश्व की अगर हम लोग बात करें तो सबसे पहले जीएसटी कब लागू की गई थी, कहाँ पे? तो ये फ्रांस में लागू किया गया था। और जीएसटी का जो मॉडल है ये किस देश से लिया गया है? तो ये कनाडा से लिया गया है, ठीक। इसके अलावा अगर भारत में जो जीएसटी लागू हुआ है ये किस समिति के सिफारिश पे लागू हुआ है? तो विजय केलकर समिति के सिफारिश पे। और सबसे पहले जीएसटी लागू किसने किया था? जैसे मैंने आपको बताया ना अभी को, कौन सा क्वेश्चन था जिसमें था राष्ट्रीय शिक्षा नीति वाला, कि सबसे पहले राष्ट्रीय शिक्षा नीति को कौन सा राज्य लागू कर रहा है, तो कर्नाटक है। तो उसी तरह जीएसटी की बात आई तो सबसे पहले किसने लागू किया था? असम ने किया था। किस आर्टिकल के तहत? 279। इससे ज़्यादा पढ़ना हो तो जीएसटी के ऊपर नितिन सर ने वीडियो बनाया है, आप सर्च करके आराम से पढ़ सकते हैं। ठीक है, चलिए अब हम लोग वापस आ जाते हैं अपने करंट में। तो केंद्र सरकार ने जीएसटी में बड़ी राहत देते हुए कितने लाख रुपए तक के सालाना के टर्नओवर वाले कारोबार को इसके दायरे से बाहर रखने का फैसला किया है? तो 40 लाख रुपए वाले जो कारोबार होंगे इनको बाहर रखा जाएगा। ठीक, तो यहाँ पे इससे पहले जीएसटी की जो छूट थी वो 20 लाख रुपए के टर्नओवर की थी, लेकिन अब क्या है, अब 40 लाख कर। इसके अलावा डेढ़ करोड़ रुपए तक सालाना टर्नओवर वाली कंपनियां कंपोजिशन स्कीम का फायदा ले सकती हैं और उन्हें सिर्फ एक परसेंट टैक्स ही अदा करना होगा। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा कि केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय, इस तरह के क्वेश्चन में बिलीव करिए आप यूपीएससी पीएससी लेवल में बहुत ही ज़्यादा पूछे जाते हैं। वनडे का तो मैं नहीं कह सकती, लेकिन जो अच्छे एग्जाम है उसमें ज़रूर पूछे जाते हैं। ठीक है, चलिए केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय ने स्मारकों के प्रबंधन में सुधार के लिए भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के कितने नए प्रशासनिक सर्कल की स्थापना की घोषणा किया है? तो सात नए सर्कल बनाए जाएंगे। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर वन बोले तो सेवन। ठीक, तो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के सात नए प्रशासनिक सर्कल की स्थापना की जाएगी, जिसका उद्देश्य क्या होगा? पुरातात्विक स्मारकों के संरक्षण, पंजीकरण की प्रक्रिया को सुविधाजनक बनाना। ये नए सर्कल जबलपुर मध्य प्रदेश, त्रिची तमिलनाडु, झांसी एवं मेरठ उत्तर प्रदेश, ठीक, हम्पी कर्नाटक, कर्नाटक आया ना, तुरंत याद कर लीजिए क्या, सुब्बू लक्ष्मी कर्नाटक की हैं, बहुत ही फेमस यहाँ पे संगीतज्ञ हैं। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति सबसे पहले कौन लागू करेगा? मध्य सॉरी कर्नाटक लागू करेगा। ठीक है, चलिए रायगंज कहाँ पे है? पश्चिम बंगाल में। राजकोट गुजरात, यहाँ पे बनाया जाएगा ये जो सात नए सर्कल बनाए जा रहे हैं। इससे पहले पूरे देश में उनतीस सर्कल थे। ठीक, अब ऐप आ गया है तो जिन लोगों ने ऐप को इंस्टॉल नहीं किया है ऐप को इंस्टॉल कर लें। बाकी मैं रोज आपको बताती हूँ कि पेड क्लासेस आने वाले हैं, आप लोग के सपोर्ट के बिना हम कभी सक्सेस नहीं हो, तो आप अपना सपोर्ट जरूर दीजिए, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। या अगर आप नहीं तैयारी करते हैं दिल्ली पुलिस, यूपीएसआई, बिहार एसआई या फिर नेट की, तो जो भी आपके जानने वाले हैं एटलीस्ट आप उनको तो रिकमेंड कर ही सकते हैं। ठीक है, तो आप ज़रूर सहायता करिएगा। चलिए आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे, 600 टेस्ट विकेट लेने वाले पहले तेज गेंदबाज कौन बने हैं? तो जेम्स एंडरसन बने हैं। ठीक है, याद रखिएगा कौन है, जेम्स एंडरसन। पाकिस्तान के खिलाफ खेले गए एक मैच में अजहर अली को आउट करने के बाद उन्होंने यह उपलब्धि हासिल किया। वह अब तीन स्पिनरों मुथैया मुरलीधरन, शेर शेन वॉर्न, अनिल कुंबले के बाद 600 टेस्ट विकेट लेने वाले चौथे गेंदबाज बने हैं। ठीक, चलिए फिर हमारा पुल पुलिकली या फिर टाइगर डांस संबंधित है, किससे संबंधित है? ठीक है, तो ये दोनों किससे संबंधित है? ये ओणम उत्सव से संबंधित है। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा हमारा राइट आंसर।
यहाँ पे जो पुलिकली है इसमें कुछ लोग अपने शरीर पर चमकीले पीले और काले रंग से शेर की आकृति को चित्रित करके ड्रम एवं तीव्र म्यूजिक के साथ शहर के चारों ओर घूमते हैं। और ये केरल के त्रिशूर में मनाए जाने वाले ओणम उत्सव का एक अनिवार्य हिस्सा है, टाइगर डांस या पुलिकली, ठीक है। और अभी क्या है कि कोविड नाइन्टीन को मद्देनजर रखते हुए इसको ऑनलाइन कर दिया गया है कि अब ये ऑनलाइन आयोजित होगा। त्रिशूर शहर को कई पारंपरिक त्योहारों एवं ऐतिहासिक मंदिरों के कारण केरल की सांस्कृतिक राजधानी के रूप में जाना जाता है। ओणम दक्षिण भारत विशेषकर केरल का सबसे लोकप्रिय पर्व है जो कि सितंबर माह के पहले पखवाड़े में मनाया जाता है, ठीक है। या जो पर्व होता है या कृषि, जैसे अभी हम लोगों ने एक नुआखाई पर्व के बारे में पढ़ा था तो उसमें, ठीक है, तो उसी तरह ये भी एक कृषि पर्व है और उसको तो गणेश चतुर्थी के अगले दिन मनाया जाता है, इसको सितंबर के पहले पखवाड़े में मनाया जाता है। इसे मुख्य तौर पर मलयाली हिंदू मनाते हैं, ठीक है। ओणम मलयालम कैलेंडर के पहले महीने चिंगम से शुरू होता है, ठीक। इसे मलयाली हिंदुओं का नववर्ष कहा जाता है और लगभग 10 से 12 दिन चलने वाले इस उत्सव का पहला और आखिरी दिन सबसे महत्वपूर्ण होता है, ठीक है। यहाँ पे इस उत्सव पर 26 पकवानों वाले सद्या को केले के पत्ते पर खास तरीके व क्रम में परोसा जाता है जिसे सद्या थाली कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्रिकेट द्रोणा किस पे लिखी गई पुस्तक है, तो ये श्रीधर वासु परांजपे, नहीं नहीं यहाँ पे हो जाएगा हमारा क्या होगा, ये देखिए सब में एक ही हो गया, तो याद रखिएगा कोच वासु परांजपे पे ऊपर ये लिखी गई पुस्तक है। और अभी इसकी लॉन्चिंग भी होने वाली है नेक्स्ट मंथ में 2 सितंबर को। इसके अलावा याद रखिएगा अभी 28 सितंबर को जो बुक नॉवेल है चेतन भगत की वो भी लॉन्च होने वाली है, ठीक है। क्या नाम था उसका, अरेंज मर्डर करके था उसमें कुछ, ठीक है, याद रखिएगा इसको। चलिए यहाँ पे देख लेते हैं, यह पुस्तक वासुदेव जगन्नाथ परांजपे के बेटे और वर्तमान राष्ट्रीय चयन चयनकर्ता जतिन परांजपे के साथ मिलकर के आनंद वासु द्वारा लिखी गई है। इस पुस्तक में गावस्कर, तेंदुलकर, राहुल द्रविड़ व रोहित शर्मा जैसे भारत के महान क्रिकेटरों के करियर को आगे बढ़ाने में इनके योगदान के बारे में बताया गया है, ठीक है। रिसेंट में कौन सी आई है, गैस्ट्रिक कैंसर एक पुस्तक आई थी, इसके अलावा वन अरेंज मर्डर आई थी, इसके अलावा कनेक्टिंग कम्युनिकेटिंग चेंजिंग पुस्तक आई थी, ठीक है। तो ये सब इंपॉर्टेंट बुक्स हैं जो अभी रिसेंटली लॉन्च हुआ है। फिर हमारा निम्न में से किस दिन को महिला समानता दिवस की सौवीं गांठ सौवीं वर्षगांठ मनाई गई है, ठीक है। तो महिला महिला समानता दिवस की सौवीं वर्षगांठ कब मनाई गई है, ये मनाया गया है हमारा 26 अगस्त को, ठीक है। कब मनाया गया है, 26 अगस्त को मनाया गया है महिला समानता दिवस की सौवीं वर्षगांठ, वुमेन्स इक्वालिटी डे। अमेरिका में इस दिन को मनाया जाता है। अब महिला सशक्तिकरण के बारे में जागरूकता फैलाना, प्रोत्साहित करने के लिए इसको दुनिया भर में मनाया जाता है। अमेरिकी संविधान ने 19वां संविधान संशोधन 1920 में अपनाया गया था, जिसमें नागरिकों के लिंग के आधार पर मतदान के अधिकार को खत्म करता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं यहाँ पे, पहली बार तो 1972 में मनाया गया है विश्व जल सप्ताह के बारे में। ठीक, तो विश्व जल सप्ताह मनाया गया कब, कब से कब तक मनाया गया है जल, विश्व जल सप्ताह? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पे ये 24 से लेकर के 28 तक मनाया गया है। ठीक है, 24 से 28 तक मनाया गया है विश्व जल सप्ताह और इसका थीम क्या है? Water and climate change accelerating action. और इस बार कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण वर्चुअल फॉर्मेट में इसका आयोजन किया गया है। 22 मार्च को मनाया जाता है विश्व जल दिवस, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इस बार इसकी थीम क्या थी? जल संसाधनों पर जलवायु परिवर्तन का प्रभाव, यानी लोगों को यह जागरूक करना कि जलवायु परिवर्तन किस तरह से जल संसाधनों पर, पर यहाँ पे प्रभाव पड़ रहा है। और 2019 की थीम क्या थी? किसी को पीछे नहीं छोड़ना। तो ये थे हमारे आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करना ना भूलें। डेली अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। Thank you friends, thank you so much.